उत्राखंड का नाम आते ही सब के मन में आता है मंदर सुलिप्त देभुमी, उचे उचे पहाड और सुन्दर द्रिश्य, पवित्र नदियों का संगम परंतु इसके लावा एक और सच्चाई भी है उत्राखंड के लोगों का पलायन और भारी लोगों का आगमन खाली और उजडे हुए गाउं, खेतों में पश्वों का आतंक अगर ऐसे ही चलता रहा तो उत्राखंड अपनी पैचान खो देगा उत्राखंड सरकार और उत्राखंड के लोगों को इस ओर ध्यान देना चाहिए और कुछ कड़े कदम उठाने चाहिए जिससे उत्राखंड फिर से भाल हो सके कही गई बातें अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें धन्यवाद